आज पंजाब में पंजाबियों दोवारा बनाईगी अपनी सरकार का एक साल पूरा हो गया एक साल पहले पंजाब के लोगों ने बहुत बड़ा फत्वा दिया 92 सीटे दी 117 में से और पहली बार इत्हास में पहली बार हुआ आप चाहे पार्टिशन के बाद बोल दीजिये चाहे तो जब से नया पंजाब बना हर्याना से लगो के पहली बार कोई तीसरी पार्टि इतने बड़े मेंडेट से सरकार में आई लोगों को बहुत उमीदें बहुत लोगों को आस है कि आमादी पार्टि जैसे दिल्ली में कर रही है जैसे दिल्ली का नक्षा जो है आमादी पार्टि ने वो कमाल का बना दिया दिल्ली के स्कूल शांदार हो गए दिल्ली के हस्पताल पैरा सीटा मोल से लेके 50 लाग तक के टेस्ट उसमें फ्री है तो दिल्ली पूरी तरह से चमका दी गई है बिलकुल ऐसे पंजाब में करेंगे तो हमारी स्पीड ज्यादा है तो हमने एक साल में 500 से ज्यादा मुहला के लिए खोल दी वह हां 12 लाग से 15 लाग तक अब तक जो लोग हैं वो ओपीडी का फाइदा ले चुके हैं इसका मतलब उनको सरकारी अस्पतालों में जो है वो खजल खुआरी उनको धक्के नहीं खाने पड़े और अब शिक्षा का सवाल है तो स्कूल ओफ एमिनेंस खुल रहे हैं खेती में ह हम पंजाब को क्रॉप डाइवर्सीब केशिन की तरफ लेके जा रहे हैं हमारा पानी जो ग्राउंड वाटर है वो डेंजरिस लेवल तक लो चला गया है नीचे चला गया उसको भी हम पानी को बचाने के लिए नए नए तजर्बे कर रहे हैं लिटेस टकनीक सम अपना रहे हैं किसान खोश है किसानों को पूछ पूछ कर हम लोग अपनी पॉलसी बना रहे हैं किस जो किसान बता रहे हैं कितनी तरीक को नहर में पानी आना चाहिए कितनी तरीक को बिजली आनी चाहिए कितने बजे बिजली आनी चाहिए सब उनसे पूछ कर हो रहे हैं ऐसी मुख्यमंत्री के घर पर बैट के नहीं होते हमारी सरकार में फैसले एसी कमरों में बैट कर नहीं होते हमारी सरकार में फैसले लोगों में जा कर होते हैं लोगों से पूछ कर होते हैं जब अरविंद केजरिवाल जी के साथ हम पंजाब में परचार कर रहे थे सबा साल पहले बहुत भीड उमर रही थी लोग बहुत बड़ी संख्या में लोग हमको वेव करने के लिए आ रहे थे उमीद की एक किरन लेके आ रहे थे तो उन्हीं उमीदों को कैम रखना हमारी जिम्मेदारी है जिम्मेदारी का भाहर थोड़ा ज्यादा है लेकिन बड़े बड़े माफिय हमने खतम कर दिये एक साल में सैंड माफिय था जो रेट था वो बलैक में दिखता था वो माफिय तोड़कर आज हमने पंजाब में साड़े पांच रपे क्यूबिक फीट जो रेट का रेट है वो तैय कर दिया है और लोग इसका फाइदा ले रहे ह और जहां तक सिक्षा का सवाल है, हाइर एजूकेशन का सवाल है, मेडिकल कॉलेज खोल रहे हैं, हम 16 नए मेडिकल कॉलेज जो हैं, वो पंजाब सरकार खोलने जा रही है, जिन में से तीन का शिला नयास हो गया है, उद्गाटन हो गया है, क्योंकि जब यूकरेन में प्रॉब्लम आई, रशिया के साथ जंग की, तो यूकरेन से बहुत से जो मेडिकल के स्टूडेंट वो भारत के, वो वहां से बापस बतन जब लेके आए गए, तो मुझसे मिले जो पंजाब वाले थे, वो कोई नलैक स्टूडेंट नहीं थे, उन जो काम यहां तीन क्रोड में होता है, वहां तीस लाक में हो जाता है, तो वहां से हमें आईडिया आया, क्योंना हम मेडिकल हब बना दे हैं हमारे पंजाब को, कि हमारे बच्चे यहीं पड़कर M.B.V.S. बने और पूरी दुनिया में जाएं, तरक्की करने के लिए जहां ह रहे थे, हमने उनको पकड़कर जेल में दे दिया, यही होता है पारदर्ष्ट्री की सकार, हमने पारदर्ष्टा लाने की बाद कही थी, क्योंकि हमारी पार्टी जो एरविंद केजरिवाल जी के नेतृत में यह पार्टी जो है वो एंटी क्रॉप्शन मूमेंट से निकली हुई है, अंदोलन से निकली हुई पार्टी है, तो जीरो टॉलरेंस है, क्रॉप्शन की प्रती, सरकारी नौकरियां दे रहे हैं, अब तक हम 26,797 में सरकारी नौकरियां के नियुकती पत्र बांट चुके हैं, आने वाले दुनों में और भी बहुत सी नौकरियां देने है 28,000 के करीब हमने कच्चे मुलाजमों को पक्के कर दिया, जितने रहते हैं, उनमें सुब कुछ कनूनी अर्चने हैं, वो दूर करके हम उनको भी पक्का कर देंगे, हमारा मकसद है लोगों को काम मिले, लोग सुबा उठें और काम पर जाएं, यही देश की तरक्य होती है, बहुत से बड़े-बड़े इंडस्टिलिस्ट जो हैं, वो अपने प्लांट जो हैं, किसी का सबसे बड़ा इंडिया में प्लांट, वो पंजाम में आ रहे हैं, लुध्याना में आ रहे हैं, मोगा के लिए आ रहे हैं, राजपुरा में आ रहे हैं, जलंदर में, अमरिस्तर तो बिजली हमने फ्री कर दी किसानों के लिए तो बिजली पहली फ्री थी हमने 87 परषएंट घरों को बिजली का बिल भी 0 कर दिया और lange , बहुत खोश्य रे जितनी उमीद और जितनी आशाय आपने आมले हैमारी सरकार पर किने र dependency हैं वो कैम रखना जितना यकीन हमपर हम इस यकीन को तूटने नहीं देंगे यह हम बादा करते हैं अर्विन केजरिवाल जी ने जो गरंटियां दी थी वो गरंटियां पूरी करेंगे और आम तोर पे सरकारें जो आखरी साल में काम करती हैं कि लोगों को वोटों के समय याद रहें ये काम लिकिन हमारा मकसद आना उल्जा हुआ ताना ठीक करना है सतर साल लेट हैं इसलिए दिनराथ काम करना पड़ेगा हर शोबे में हर फिल्ड में आपकी सरकार आपकी सरकार पंजाब की सरकार पंजाबियों की सरकार जो है वो दिनराथ मेहनत कर रही है पूरी दुनिया में पंजाबे बैठे हैं एनाराइज बहुत एनाराइज हैं वो अपने पंजाम में अपने माइके में वो पैसा भी इनवेस्ट करना चाहते हैं और चाहते हैं कि माइके से ठंडी हवा के जोंके आएं तो हम उनको भी दिलाते हैं कि आप आईए यहां इनवेस्ट करना है कोई गाउं अपने गोद लेन के आगे पहुंचाएगी तो जितना जुकीन आपने हम पर रखा एक साल आगे भी इस जुकीन को बनाए रखिएगा इससे हमारा होसला बढ़ता है और मैं यही एक बार फिर कहूंगा कि एक साल पूरा होने पर बहुत बहुत बदाई और अगला साल पूरा होने तक हमारी तरक्की की लोगा स्पीड वो डबल से भी जादा हो जाएगी नमस्कार, इनकलाब, जिन्दाबाद